आज हम पढ़ने वाले हैं क्या? Marginal costing. Marginal costing से करने से पहले हम पढ़ेंगे अब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग। अब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग का मतलब क्या होता है कि जब भी आप किसी प्रोडक्ट, किसी प्रोडक्ट की प्रोसेस, प्रोडक्शन की कॉस्ट निकाल रहे हो, उसको कंसिडर कर रहे हैं, तो टोटल कॉस्ट को कंसिडर करेंगे। And what is total cost? Total cost मतलब, टोटल कॉस्ट मतलब फिक्स कॉस्ट प्लस में वेरिएबल कॉस्ट। इसी को बोलते हैं हम क्या? फुल कॉस्टिंग, कि हम हर एक कॉस्ट को इंक्लूड करेंगे। ठीक है, अब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग में आप क्या कर रहे हो, सारी की सारी कॉस्ट को इंक्लूड करके फिर डेटा कंसिडर कर रहे हो, इसलिए इसको बोला जाता है फुल कॉस्टिंग या आपकी अब क्या बोलते हैं, अब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग। ठीक है, दूसरी जो आप पढ़ोगे आज वो है आपकी है marginal costing. ठीक है, marginal costing में सबसे पहले मुझे ये बताइए कि मार्जिनल कॉस्ट क्या होती है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज, what is marginal cost क्या होती है?
टोटल यूनिट एडिशनल यूनिट पर उसमें एक चीज यूनिट एडिशनल यूनिट एडिशनल चेंज करनी उसको वेरिएबल्स मतलब चेंजिंग साइज।
तो मार्जिनल कॉस्ट है वो आपकी हमेशा वन एडिशनल की होगी। मैंने कहा कि 20 यूनिट की जो कॉस्ट है वो आपकी 100 है और 21 यूनिट की कॉस्ट है 150 है। तो अब इन दोनों का जो डिफरेंस आया ये मार्जिनल कॉस्ट है। तो वन एडिशनल का क्या होगा, मार्जिनल कॉस्ट, और एक से ज़्यादा आपको दिख रही है तो डिफरेंशियल कॉस्ट होगी। और marginal costing जो है आपकी, ये क्या होता है, ये आपकी है कंसिडर करता है सिर्फ और सिर्फ इसको, ऑन ओनली वेरिएबल कॉस्ट, सिर्फ और सिर्फ वेरिएबल कॉस्ट को कंसिडर करता है, इसके अलावा बाकी सब चीज़ों को इग्नोर करता है। बाकी सब चीज़ों को क्या करता है, इग्नोर करके चलता है। अब ना एक क्वेश्चन आता है आपका, इन दोनों में क्या डिफरेंस है अब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग और marginal costing में। देखो अब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग में टोटल कॉस्ट आती है, मार्जिनल कॉस्ट में सिर्फ और सिर्फ वेरिएबल कॉस्ट आती है। ठीक है, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं मैं, absorption costing and marginal costing में, ठीक है, profit under absorption costing and marginal costing, ये क्या आएगा, डिफरेंस आएगा, आर डिफरेंशिएटेड। ये क्वेश्चन आता है किसकी वजह से आता है, पहले तो क्या सेम आएगा, नहीं, डिफरेंशिएटेड होता है। किसकी वजह से आता है, due to, due to closing stock, due to value of closing stock, ऐसे भी लिख सकते हो, due to value of closing stock. इतनी बात समझ में आ गई आपको भाई, ये ऑनलाइन स्टूडेंट? हाँ जी बताओ एक बार। डेटा दिया हुआ है भाई आपको, क्या डेटा आपके पास कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है, आपके पास दे रखा है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन किस तरीके से दे रखी है। पहले तो यूनिट कितनी प्रोड्यूस हुई है, ये यूनिट प्रोडक्शन ये दे रखी है आपको फाइव थाउज़ेंड, फाइव थाउज़ेंड यूनिट्स आपने बनाई है, जिसकी आपकी वेरिएबल कॉस्ट है रुपीज़ फोर पर यूनिट, ठीक है, चार रुपये पर यूनिट आपकी वेरिएबल कॉस्ट है और आपकी जो फिक्स कॉस्ट है वो आपकी है वन थाउजेंड, ठीक है, ये कि आपकी ये क्या है, फिक्स्ड है, कितनी आपकी, ये आपकी हो गई है फिक्स, ठीक है। और जो आपकी जो सेल्स दे रखी है, क्वेश्चन समझना भी आपका, सेल्स दे रखी है फोर थाउजेंड यूनिट की एट द रेट सिक्स पर, ठीक है, छः रुपये पर यूनिट आपकी सेल्स दे रखी है। इतनी समझ में आ गई बात भाई, क्वेश्चन समझ में आ गया? हाँ जी, हाँ जी समझ में आ गए, क्वेश्चन समझ लो एक बार। अब देखो दोनों के अंडर हम क्या कॉस्ट निकालते हैं, प्रॉफिट निकालते हैं या वैल्यू क्लोजिंग प्राइस निकालते हैं। तो देखो सबसे पहले सेल्स, सेल्स आपके पास कितनी है, सेल्स आपके पास फोर थाउजेंड यूनिट और छः के हिसाब से कितने हो गए, ट्वेंटी फोर थाउजेंड, ठीक है। ऐसे ही ऐड करते हो ना आप, add closing stock, closing stock कितना है, क्लोजिंग स्टॉक कितनी बच गई आपके पास, एक हज़ार यूनिट, एक हज़ार यूनिट बच गया ना आपके पास क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है। और उसकी जो कॉस्ट है कितनी है, टोटल कॉस्ट आई देखो पाँच हज़ार यूनिट की चार के हिसाब से बीस हज़ार, तो ये कॉस्ट हो गई, और एक हज़ार ये हो गई, तो टोटल कॉस्ट कितनी हो गई, इक्कीस हज़ार यूनिट, इक्कीस हज़ार रुपये हो गई पाँच हज़ार की। तो ए, इसी के हिसाब से आपकी हज़ार यूनिट की कितनी कॉस्ट हो गई, हज़ार यूनिट की आपकी कॉस्ट हो गई है कितनी, ठीक है, हज़ार यूनिट की कॉस्ट आ गई चार हज़ार दो सौ, ठीक है। तो टोटल आपका जो आया मतलब क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू आ गई अट्ठाईस हज़ार दो सौ, और आप इसमें से लेस कर दीजिए cost of production, cost of production कितना है, cost of production, cost of production आपके पास इक्कीस हज़ार। प्रॉफिट कितने आ गए, आपकी वैल्यू कितनी आ गई, आपके पास प्रॉफिट आ गया कितना, प्रॉफिट कितना आ गया बहत्तर सौ रुपये। ये क्वेश्चन समझ में आया भाई अभी तक? हाँ जी बताओ एक बार। देखो क्या था, सेल्स आपके पास, सेल्स आपकी है चार हजार यूनिट छः के हिसाब से चौबीस हजार रुपए की, इसमें ऐड करो क्लोजिंग, क्लोजिंग स्टॉक इक्कीस हजार, टोटल कॉस्ट है पाँच हजार की, हजार के बयालीस सौ रुपये, अट्ठाईस हजार दो सौ रुपये हो गया टोटल। इसमें से हमने लेस कर दी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इक्कीस हजार रुपये, तो प्रॉफिट आ गया सेवेंटी टू हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, क्लियर हो गई यहाँ तक बात। अब दूसरा देखो आपका मार्जिनल कॉस्ट में कैसे होता है, मार्जिनल कॉस्ट में किस तरीके से काम होता है। Profit under marginal cost, profit under Marginal costing. देखो marginal costing में चलता है sales minus variable cost, contribution minus में फिक्स कॉस्ट, फिर आता है आपका प्रॉफिट। इस तरीके से आता है ना, ठीक है। सबसे पहले आप देखो सेल्स, सेल्स कितनी है आपके पास, सेल्स सेम रहेगी आपकी कितनी, 4000 यूनिट की, और 6 के हिसाब से कितनी आ गई, 24000। ठीक है। अब इसमें से आपने सिर्फ और सिर्फ घटाना है क्या, वेरिएबल कॉस्ट। क्या घटानी है आपने, वेरिएबल कॉस्ट। वेरिएबल कॉस्ट कितनी है आपके पास,
बीस हजार।
इसमें देखो आपने पहले तो इसमें वैल्यू ऐड करो किसकी, क्लोजिंग स्टॉक की। पहले तो क्लोजिंग स्टॉक करें तभी तो डिडक्ट करेंगे ना क्लोजिंग स्टॉक की। अब आपने सिर्फ वेरिएबल कॉस्ट को कंसिडर करना है। वेरिएबल कॉस्ट को जब आप कंसिडर कर रहे हैं, 5000 की कॉस्ट आई थी 20000 वेरिएबल कॉस्ट, ठीक है, 1000 की इसके हिसाब से आ गई कितनी, 4000। बात समझ में आई, कितनी आ गई, 4000। वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक आपकी आ गई है 4000। टोटल आ गया आपके पास 28000। ये वैल्यू आ गई। इसमें से आप लेस करो वेरिएबल कॉस्ट। वेरिएबल कॉस्ट कितनी थी, 20000। कितनी हो गई, 20000। कितना बच गया, 8000। ये क्या आ गया, कंट्रीब्यूशन। क्या आ गया, कंट्रीब्यूशन। और कंट्रीब्यूशन में से क्या घटाना होता है, फिक्स कॉस्ट कितनी है, कितना आ गया, 7000। प्रॉफिट में डिफरेंस आ गया कितने का, इधर तो आया 7200 का, इधर आया 7 आएगा, और ये कितना आया 200। देखो किस वजह से आया, यहाँ पर जो क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू थी यहाँ थी 4200 और यहाँ पर वैल्यू कितनी थी 400। तो क्वेश्चन समझ में आया क्या है, थ्योरेटिकल भी प्रैक्टिकली भी। क्वेश्चन क्या है कि दोनों के प्रॉफिट में डिफरेंस आएगा और उसका रीजन होता है वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक। ठीक है, अब आप कैसे लिखेंगे इस क्वेश्चन को, if value of closing stock, देखना आपने कैसे लिखना है, इज ग्रेटर देन, मतलब value of closing stock under absorption costing is greater than value of closing stock under marginal cost, तो प्रॉफिट का डिफरेंस क्या आएगा, किसका ज्यादा आएगा, अब्जॉर्प्शन का। और वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक इसकी ज्यादा आएगी तो उसका ज्यादा आएगा। ठीक है, बात समझ में आ गई, दोनों चीजें क्लियर है। क्वेश्चन मैंने क्या बताया, अब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग की वजह से आपका डिफरेंस ही जाता है। क्लियर हो गई ना बात। अब आगे देखो, अब जो ये marginal costing है, अभी मैंने बताया marginal costing का मतलब होता है सिर्फ और सिर्फ variable costing. Marginal costing means आपका क्या है, वेरिएबल कॉस्टिंग।
और अब इसमें जो बेसिक इक्वेशन जो अभी तक हम बनाते आए हैं, एफएमए में हमने बनाई है, वो क्या थी? सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट, क्या आ गया? कंट्रीब्यूशन, और कंट्रीब्यूशन में से क्या डिडक्ट करते हो? फिक्स कॉस्ट, और फिर आ गया ई बी आई टी और आ गया ऑपरेटिंग प्रॉफिट। यहाँ तक का काम है ना, यहीं तक का काम है। और ये पहले तो ये बताओ, ये कौन से सब्जेक्ट से कैलकुलेट करके लेके आते हो आप? कॉस्ट अकाउंटिंग से, मैनेजमेंट अकाउंटिंग से, किससे कैलकुलेट करते हो? फाइनेंशियल। मेन ये जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, ई बी आई टी कैलकुलेट काम है किसका है? फाइनेंशियल अकाउंटिंग का। ये आपका कैलकुलेट करके ले आएगा कि आपका कितना प्रॉफिट है, सेल्स वेरिएबल कॉस्ट कंट्रीब्यूशन fix cost, इसने कैलकुलेट करके आपको दे देना है, इसी का काम है। ठीक है, जब भी आप marginal costing का काम करेंगे सबसे पहला काम है आपका cost volume profit analysis करना, CVP, cost volume profit analysis. ठीक है, क्या कैलकुलेट करेंगे marginal costing में? हम सबसे पहले कैलकुलेट करके लाते हैं profit volume ratio. Profit volume ratio, profit volume ratio किसमें रिलेशनशिप बताता है? Relationship between contribution and sales. किसमें बताता है? कंट्रीब्यूशन और सेल्स में, कि कितना परसेंटेज है आपका कंट्रीब्यूशन सेल्स में। ठीक है, सिंपल सा फॉर्मूला है, PV ratio, profit volume ratio is equal to contribution divide में सेल्स। आप निकाल दोगे क्या? PV ratio. PV ratio क्या बताएगा कि कितना परसेंटेज है आपका contribution as compare to sales. ठीक है, ये आपने कैलकुलेट करना है सिंपल सा। पहला काम है आपका, जब भी marginal costing के क्वेश्चन करो, पहला काम है या तो आप कंट्रीब्यूशन निकाल लाओ, कंट्रीब्यूशन निकल गया तो पीवी रेशियो निकल जाएगा, पीवी रेशियो कैलकुलेट होती है, बाकी सारी चीज निकल जाए। पीवी रेशियो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है। अगर आपका सिंगल ईयर का डेटा हो ना तो पीवी रेशियो ऐसे निकल जाएगा इस फॉर्मूले से। कब निकलेगा ये? कंडीशन क्या लगाई है मैंने? जब आपके पास सिंगल ईयर डेटा हो। क्या हो? सिंगल ईयर डेटा हो। ठीक है, दूसरा आपके पास दे रखा हो डेटा ऑफ टू और मोर ईयर। जब आपके पास टू और मोर ईयर का डेटा दे रखा तब ये पीवी रेशियो ऐसे कैलकुलेट नहीं होगा। तब आपने कैसे निकालना है? Change in,
Profit divide by change.
very good, change in profit divide में चेंज इन सेल्स, आपके पास आ गया पीवी रेशियो। जब आपके पास दो से ज़्यादा ईयर का डेटा दे रखा हो, सबसे पहला काम ये कर लेना आपने। पीवी रेशियो कैलकुलेट हो गया, कोई बड़ी बात नहीं है, आराम से निकाल सकते हो क्वेश्चन। जैसे मैं ये लिखूं, अगर मान लो क्वेश्चन कि अगर कंपनी की जो सेल्स है, देखो कंपनी की सेल्स लिख दी मैंने कितनी, आ, ऐसे लिख दी रुपीज टेन थाउजेंड, ठीक है, वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट दे दी मैंने रुपीज़ फाइव, रुपीज़ फाइव, और ये सेल है आपके पास कितनी, वन थाउजेंड यूनिट की एट द रेट टेन, ठीक है। तो आपसे पूछा जाए पीवी रेशियो क्या होगा, तो सबसे पहले बात है सेल्स कितना है, सेल्स आपके पास है टेन थाउजेंड, वेरिएबल कॉस्ट कितनी होगी पाँच के हिसाब से वन थाउजेंड की फाइव थाउजेंड, ये कितना आ गया फाइव थाउजेंड, तो पीवी रेशियो कितना आ गया फिफ्टी परसेंट। बिल्कुल आसान से निकाल लिया ना। एक तो ये तरीका है, एक सीधा ऐसे लिख लो selling price per unit ten, variable cost per unit five, कितना आया फाइव, तो ये भी क्या आया फाइव अपॉन में टेन मल्टीप्लाई हंड्रेड, तो भी फिफ्टी परसेंट आया। दोनों ही तरीके से आपका पीवी रेशियो कैलकुलेट हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। ये दोनों एक ही बात है। आप पर यूनिट में याद रखो, जब भी आपको कोई भी चीज यूनिट में निकालनी है ना तो कंट्रीब्यूशन यूज होगा, अमाउंट में निकालना है, यही यही चीज यहीं पे बैठा लीजिए अपने माइंड में। रिजल्ट अगर आपको चाहिए अमाउंट में, results needs in amount rupees, तो आप क्या यूज करोगे पीवी रेशियो, ठीक है। और अगर आपको रिजल्ट चाहिए किसमें, रिजल्ट चाहिए इन यूनिट्स, भाई कितनी यूनिट्स चाहिए सो मतलब प्रॉफिट कमाने के लिए, तो आप क्या यूज करोगे CPU, contribution per unit, CPU contribution per unit, ठीक है। पीवी रेशियो कैलकुलेट कर लिया, उसके बाद हम सबसे पहले कैलकुलेट कर रहे हैं क्या, break even point. Break even point का मतलब no profit no loss, no loss, ठीक है, या total cost equal to total revenue, या contribution equal to fix cost. Because देखो sales minus variable cost, contribution minus fix cost, profit. अगर कंट्रीब्यूशन, अगर कंट्रीब्यूशन फिक्स कॉस्ट के बराबर आ गया तो जीरो बचेगा, यही तो चाहिए, तो ये चीज भी ठीक है। टोटल कॉस्ट टोटल रेवेन्यू यानी सेल्स के बराबर वेरिएबल कॉस्ट फिक्स कॉस्ट है तो भी यही आएगा, नो प्रॉफिट नो लॉस। तो यहाँ तक क्लियर है आपको। सिंपल सा आपने क्या करना है, जब भी आपको ब्रेक इवन पॉइंट का निकालना हो तो अभी मैंने बताया पीवी रेशो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। अगर आपको ब्रेक इवन पॉइंट चाहिए किसमें, रुपीज में, हर किसी फॉर्मूले के नीचे नीचे लगा दो पीवी रेशियो। क्या लगा दिया, पीवी रेशियो। ऊपर ले आओ क्योंकि हमें निकालनी है fix cost. PV ratio contribution तक का काम कर दिया, ऊपर क्या ले आओ, फिक्स कॉस्ट, ठीक है। ये तो कब निकलेगा, जब आपको अमाउंट में चाहिए चीजें। अगर आपको चाहिए किसमें, यूनिट्स में, इन यूनिट्स, और अभी मैंने आपको बताया था यूनिट्स में लेना है तो क्या लेना है, सीपीयू। तो बस फिक्स कॉस्ट डिवाइड में सीपीयू, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट, ठीक है। आ गई समझ में?
उसके बाद आप, आपने कैलकुलेट कर लिया अभी तक क्या कंट्रीब्यूशन पीवी रेशियो कैलकुलेट कर लिया है, और दूसरा आपने कर लिया है क्या, आपने कैलकुलेट कर लिया क्या ब्रेक इवन पॉइंट। सेकंड आप कैलकुलेट करने चले सेल्स फॉर या एट डिजायर प्रॉफिट। आपको कुछ प्रॉफिट कमाना है, क्या कमाना है, कुछ प्रॉफिट कमाना, मान लो पांच हजार रुपए, दस हजार रुपए। तो क्या करना है, ब्रेक इवन का फॉर्मूला दिख रहा है, फिक्स कॉस्ट डिवाइड में PV ratio, fix cost divide में पीवी रेशियो। और सिंपल सा एक काम करो, फिक्स कॉस्ट में ऐड कर दो डिजायर प्रॉफिट, सिंपल सा ये काम कर दो, इत-, जितना प्रॉफिट चाहिए ना उतना ही ऐड कर दो। तो ये क्या हुआ, सेल्स फॉर डिजायर प्रॉफिट। और अगर आपको चाहिए यूनिट्स में, तो यूनिट्स में चाहिए तो फिक्स कॉस्ट प्लस में CPU, sorry fix cost plus में डिजायर प्रॉफिट डिवाइड में सीपीयू, ठीक है। Fix cost, fix cost plus में डिजायर प्रॉफिट डिवाइड में सीपीयू, अगर आपको चाहिए किसमें, यूनिट्स में चाहिए, ठीक है। दो चीजें निकल गई आपके पास, आपने क्या क्या निकाल लिया, आपने निकाल लिया पीवी रेशियो कैसे कैलकुलेट होता है, ब्रेक इवन पॉइंट कैसे कैलकुलेट होता है, and then sales at desire profit, ठीक है। अब आगे देखिए, आपने निकालना है मार्जिन ऑफ सेफ्टी। क्या होती है margin of safety? Margin of safety होती है टोटल सेल्स और ब्रेक इवन पॉइंट सेल्स का डिफरेंस। टोटल सेल्स और ब्रेक इवन पॉइंट का डिफरेंस क्या होती है, मार्जिन ऑफ सेफ्टी। आप अपने एक लेवल से कितना सेफ चल रहे हो, कितना मार्जिन लेके चल रहे हो, तो कैसे कैलकुलेट होता है ये? एक तो ये फॉर्मूला है total sales minus break even point, ठीक है। एक जो फॉर्मूला है आपका वो आपका प्रॉफिट डिवाइड में पीवी रेशियो। हर फॉर्मूले के नीचे प्रॉफिट नीचे आएगा पीवी रेशियो।
वाला
सेल्स है डिजायर प्रॉफिट वाला, हाँ ये देखो, ये बिल्कुल ये है आपका ब्रेक इवन पॉइंट।
सेफ्टी वाला है।
क्या होता है, ये आपका है क्या, टोटल कॉस्ट लाइन, और सेल्स आपकी जीरो से होगी टोटल सेल्स लाइन। और ये जो पॉइंट जहां पर कट कर रही है क्या चीज है भाई, बताओ क्या है ये, ये पॉइंट क्या है, ब्रेक इवन पॉइंट, ठीक है। और मान लो आपकी सेल्स है ये वाली, ये ब्रेक इवन सेल्स है और करंट की सेल है ये, तो ये जो डिफरेंस बना ये क्या आपका मार्जिन ऑफ सेफ्टी। आ गया समझ में, ठीक है। एक और बात, ये जितना ज्यादा गैप होगा उतना अच्छा होता है। दूसरा, इस पर जो आपका टोटल सेल्स लाइन और टोटल कॉस्ट लाइन जहां पर एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती है और उस पर जो ये एंगल बनता है इसको क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ इंसिडेंस, संयुग्मकन, ठीक है। क्या कोई क्वेश्चन पूछे आपसे एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है, जहां पर total cost line, total sales line या टोटल रिवेन्यू लाइन या टोटल कॉस्ट लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करे तो उसको बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस, या ब्रेक इवन पॉइंट पर जो एंगल बने आपका, तो ये क्या निकल गया आपका मार्जिन ऑफ सेफ्टी। आगे समझ में? ठीक है, कोई दिक्कत अभी तक आपको नहीं है ना? ठीक है।